आतन की हमले के बाद इलाके में हरकम मजग्या ततका सुरक्षाबल मौके पर पहुचे तो डरे हुए आतन की हमला कर फरार हो गए सुरक्षाबल अब उनकी तलाश में साच ऑपरेशन जला रही है अब तक सेना और पुलिस जवानों को निशाना बनाने वाले आतन की घाती में आम लोगों को भी निशाना बनाने में लगे हुए थे कश्मीर से अनुचे 370 हटाय जाने के बाद से ही आतन की संगठन बॉक लाय हुए है यही वज़े है कि अब आम लोगों को लगता निशाना बनाय जा रहा है कश्मीर से अनुचे 370 हटाय जाने के बाद से ही हालात तनाफून बने हुए है आतंकी संगठनों के सफाय के लिए सेना और पोलिस ने विशेश अभ्यान चला रखा है ऐसे में राजी के लोगों में दहशत बनाए रखने के लिए आतंकी अब काईराना हरकतों पर उतारू हो गए हैं घाती में आतंकी अपनी दहशत बनाए रखना चाहते हैं इसलिए अब वो आम लोगों को निशाना बना रहे हैं मद्रदेश के सभी शहरों और जिले में भाज़पा ने जोरदार प्रदर्शन किया हैं इन प्रदर्शनों में बीजेपी नेताओं के साथ किसानों ने भी शिरकत की किसान इस समय कर्ज माफ ना होने और अती वरष्टी के बाद फसल बरवाद होने से काफी परिशान है ऐसे में राजसरकार ने किसानों को कोई मौफ़जा नहीं दिया है जिससे किसान हलकान है कमनास सरकार के खिलाव भाजपा ने भौपाल में भी किसान आकरोष अंदोलन किया जहां कانگ्रेश सरकार के झूट और बादा खिलावी को बीजेपी ने मुद्धा बनाया एजेपी नेताओं ने कहा कमलनास सरकार के दस माह के शाशन में कर्ज वसूली से किसान पर रिशान है बारिश में बरबाद हुई फसलों का किसानों को मौधबन नहीं मिला खेती के लिए परियाप्त बिजली नहीं मिल रही भावंतर भुक्तान योजना का लाफ नहीं मिल रहा किसाना आत्म हत्या कर रहे है कर्जमाब भी हुई नहीं कांगरेस पारटी ने अपने खुष्णा पत्र में कहा था कि दो लाख रुपे तक की कर्जमाब भी तस देन में कर देंगे एक भी किसान की प्रदेस में दो लाग रूपे तक की कर्दमाब ही ने किसान हाहा कार कर रहा हाती प्रश्टी से लागों हेक्टियर फसल खरीब की बद प्रदेस में निश्थ हो गई आज तक एक रुपया भी किसी प्रभावत किसान के लिए मद्द प्रदेश वे नहीं मिला। विद्यूत विवाक के अधिकारी नहीं सुधरे तो उन्हें कमरे में बंद किया जाएगा। इसी के बाद भाजपा विधायक आकाश ने मनुझ पटेल का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि कमरे में बंद करना तो ठीक लेकिन बिजली कमपनी के अधिकारी ये भी समझ ले कि हम कभी खाली हाग नहीं घूमते हैं। इसी लिए आगे क्या होगा उन्हें समझ लेना चाहिए। आकाश विजवर्गे के इस बयान से फिर राजनेतिक हल चल शुरू हो गई है। बाजपा के राष्ट माहसाचिव के लाश विजवर्गे के बेटे विधायक आकाश विजवर्गे ने इसके पहले एक नगर निगम अधिकारी को क्रिकेट के बल्ले से पीटा था। धटना के बाद आकाश को गरफतार कर जेल भेज दिया गया था। फिर कमिशनर कारियाले से के सामने धर्ला दे कर कमिशनर को ग्या पंस वापा। उन्होंने कहा कि सरकार किसानों के दर्द को समझे और 40,000 रुपे प्रती हैक्टर मुआबजा राशी साथ ही फसल बीमा योजना का भी पैसा दें। और 2,000,000 रुपे तक कर्ज माफी का भी अपना वादा पूरा करे। उन्होंने कहा कि समय रहते अगर सरकार किसानों की मांगों को पूरा नहीं करती है तो किसानों के साथ ये फसले अब मंत्राले में उनके सामने रखूँगा और मौवज़े की मांग करूँगा। उन्होंने कहा कि किसान पीडित है, किसान आत्महत्या कर रहे हैं, सरकार उनकी सुधले जो फसले खराब हुई हैं उसका सर्वे कराए और मौवज़ा दे। उन्होंने कहा एक हफते के अंदर अगर सर्वे नहीं हुआ तो कॉंग्रेस के मंत्री जहां भी जाएंगे उनका वहां घिराव होगा। दोसों इनके विजली के बिलागते आजाया है, छासत हजार मावन रुपईया, धन्यहरे गमलाग भीया, दोसों के शासत हजार, कुछ तो सरंकर भाईगे, यह धेर लगाए, पजपन हजार, पचपन हजार, पचपन हजार, चारीस हजार, बैतारीस हजार, और कह रहे हैं हम किसानों को दोसों रूपे से अधिक का बिजली बिल जमा ना करने की बाद भी कही, लिधान सभाद चुनाव से पहले कौंगरेस पार्टी के राष्ट्य अध्यक्ष रहे राहुल गांधी ने मध्यप्रदेश के किसानों से वादा किया था, कि उनका दो लास तक का कर्ज प पहारी आक्रोश है, शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा था कि अगर दस दिन के अंदर कर्ज माफी नहीं हुई तो वे मुखमंत्री बदल देंगे, लेकिन वे खुद ही बदल गए, अब वरतमान कांग्रेस अध्यक्ष उनकी मा को ये वादा पूरा करना चाहिए, मुखमंत्री कमलनात के भाजपा के दो या तीन और विधाया कॉंग्रेस में लाने के बयान पर पूर्व मंत्री और भाजपा विधायक नरोतम इश्रा ने कहा कि सफरकार बचाने की इतनी चिंता कमलनात कर रहे हैं, उसकी आधी चिंता भी किसान की कर लेते, तो किसान आत् मुख्या को मजबूर नहीं होते, सडकों पर नहीं आते किसान, भाजपा ऐसा कोई काम करती है, तो कहा जाता है कि हौर्स ट्रेडिंग कर रही है, हम करें तो पाप कॉंग्रेस करें तो पुन्या आज मुख्यमंतरी का बयान पड़ा के दो-तीन विधायक और आएंगे, एक विधायक की सरष्टा समाप्ती की बहुत जल्दी करी, दो विधायकों को सदन में क्रॉस वेटिंग को परिरिद कर रही थे, प्रेस कॉंफ्रेंज करते थे, अगर विपक्ष ऐसा कुछ करें तो क कितने होस्टेडिंग करता है विपक्ष हम करें तो पाप और ये करें तो पुन्या, सरकार बचाने की जितनी चिंता मानी कमल आज जी कर रहे हैं, इसकी आधी भी चिंता अगर किसानों की की होती, तो आज प्रदेश के किसान आंदोलित नहीं होते और सडकों पर नहीं उतर पर निशाना सा था, कहा कि प्रदेश में 29 सीटों में से 28 परवीजी पी सानसद है, लेकिन सभी सानसद किसानों के मुद्ध पर चुपी साधे बैठे हैं, केंद्र सरकार किसानों को मौद्धा देने के मामले में 113 व्यवहर कर रही है, जरुत पढ़ने पर किसानों की मुद पर नाराज की जता रहे थे, किसानों के लिए पैसे देने की मांग कर रहे थे, कॉंग्रेस के सेक्रों कारेकरताओं ने कमिशनर को केंद्र सरकार से राहत राशी दिलवाने के लिए राष्टपती के नाम ग्या पंसवपा, मौजूदा विधायक मुन्ना लाल ने कहा कि पैसा दो, आपने करनाटक को पैसा दे दिया, आपने बिहार को पैसा दे दिया, क्या मदब्रदेश की जनता, मदब्रदेश का किसान को हक नहीं मिलना चाहिए, अगर हम पॉलिटिक्स कर रहे हैं तो बताओ, उन्हें हक मिलना चाहिए, तो इसके लिए ये ब्रोध प्रसंस हमारा इसलिए है कहा कि कांगरेस सरकार कुप कर्णी नीद में है उनसे स्थिती समल नहीं रही है तो अब किसानों के मुद्दे पर बहानिवाजी कर रही है इसी को लेकर प्रदेश में बीजेपी ने कौंगरेस सरकार के खिलाफ आंधोलन किया बीजेपी के शहर और घ्रामीड छेट्रों के का पुर्व मंत्री उपर शंकर गुत्ता और सांसाद विवेक सेजवलकर ने अपने संबोधन में कवलनास सरकार को घेरते हुए उन पर किसानों को राहत राशी नहीं देने और उसका ठीक राके इंदर सरकार पर फोलने का आरोप लगाया हम दिले में किसान के तिक पृतिसं किया है जो आपने वाइदा किया है किसानों को अच्छा तक काल माफ करें हमारा विपख्ष के नाते पहला दाईत वह यह जो सरकार गड़बड़ी कर रही है सरकार नहीं सुझ रही है उसको हम सुनने को मजबूर करेंगे सरकार कुम्मकड़ी नीन से जागे वो किसानों के वोट लेकर के सत्ता में आई है किसानों के साथ दोका करके उन्हें सत्ता प्राप किये अब वो भुगते अब वो बताए कि किस तरह वो किसानों की समसे हल करेंगे दोनों ही पाटी अपने आपको किसानों के इहतैशी बता कर जिमेदारी से पल्ला ज़ाड की नजार आ रही हैं। एक तरफ जहां कॉंग्रेस केंदर सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ भाजपा भी आंदोलन के जरिये प्रदेश की कॉंग्रेस स किसानों से जुड़ा हुआ है। देखना ये होगा कि ऐसे में इन दोनों पाधियों के आंदोलन से किसानों को कितना फाइदा पहुशता है। या फिर किसान दो पाटों के बीच पिसकर रह जाता है। के नाम पर घड़ियाली आसु बहा रहे हैं। शिवराज को चुलू भर पानी में डूब मरना चाहिए। शिवराज सरकार में किसानों को बिजली के बढ़े हुए डाम दिये गए और वसूली के नाम पर किसानों को लजजित किया जाता था। घर के बहार से मोटर साइकल उ उठाली गई है। कितना लजजित और जलील किया जाता था बिजली के बिल वसूली में किसानों को मेरी विदान सबाके बिचोली हफसी गाओं में पूरी लारी गई विद्यूत मंडल की पुलिस को लेके और ट्रक में पच्चिस तीस चालिस ने सो से ज्यादा घरों की मोट उठा उठा के उसमें रखी इस तरीके साथ बिजली के बिल वसूली करते थे। कहा कि बिहार समिलादू का प्रतिवेदन मध्यप्रदेश के प्रतिवेदन के बाद गया लेकिन उनको राहत राशी जारी कर दी गई अब तक मध्यप्रदेश को राहत राशी नहीं दी गई मध्यप्रदेश के देवास से सांसद महेंदर सिंग सोलंकी के समर्थकों की गुंडगर्दी सामने आई है। सांसद के समर्थकों ने नव निर्मित पुलिस चौकी की दिवार को तोड़ दिया इस घटना का एक वीडियो सामने आया है। जिस पे साफ देखा जा सकता है कि जिस वक्त सांसद के समर्थक दिवार तोड़ रहे थे उस समय सांसद भी घटना इस धल पर मौझूद थे। पुलिस ने सार्वजनिक संपत्ती को नुकसान पहुचाने का मामला सांसद और वर्तमान व्यापारी शिव कुमार सहित अन्ने पर दर्च कर लिया है। यहां पुलिस की मौझूद की जरूरी है। पुलिस मांगे रखे लेकिन कमलनाथ ने बिजावर शेत्र के विकास के मुद्दे पर खोश्राओं से इंकार कर दिया। बिजावर का उपेखशित इतियास है। यह उपेखशित इतियास तभी बनलेगा। जब मैं यहां खुद आउंगा और अपने आँकों से देखूँगा कि किस प्रकार से बिजावर पिछडा हुआ रहा आप उपेखशित रहा। अभी बबलू ने इत्ती सारी मांगे सुनाई इत्ती सारी बाते करें आप सबने बड़ी आशाओं के साथ स्वागत किया। कमलनाथ ने अपने साथ मिनट के छोटे से संबोधन में कहा कि वे विकास की योजनाओं को लेकर घोश्राएं नहीं करते हैं। आउयोजन में पहुंचे मुकमनाथ का पूरा जोर पूर्मुकमनाथ शिवराज सिंग को घेने में रहा और समोधन में चार बार पूर्मुकमनाथ का नाम लिया। पहले पति के वो चाटे लगाए फिर प्रेमिका के बाल पकड़ कर चौराहे पर घसीड लाई हंगामे के बाद मामला थाने पहुचा तो पुलिस ने आदम चिक काट कर उन्हें रवाना कर दिया नंदा नगर निवासी महिला के पति सौरब दुवे का मलवा मिल चौराहे पर रहने वाली यूपजी से प्रेम प्रसंग चल रहा था सौरब भवरकुआ शेत्र में कार कंपनी में नुकरी करता है महिला का कहना है मैंने कई बार पति को समझाया कि वह प्रेमिका का साथ छोड़ दे उसकी हरकतों से दोनों की शादी शुदा जिंदिगी में दरार पड़ रही है सौरव जूट बोलता और आफिस के बहाने प्रेमिकार से मिलने पहुँच जाता पास दिन पहले इसी बात पर दंपती में विवाद हुआ रहीवार दो पार महिला को खबर मेनी की सौरव प्रेमिका को लेकर रिंग रोड़े सित एक मल्टिप्लेक्स में फिल्म देखने गया है महिला बहन को लेकर दोनों को सबक सिखाने मल्टिप्लेक्स पहुच गई पार्किंग में दोनों की कारी भी खड़ी दी गई करीब दो घंटे बाद जैसे ही सौरव प्रेमिका एक दूसरे का हाथ थामने बाहर आये तो महिला उन पर तूट पड़ी जैसे ही सौरव को चाटे जड़े तो प्रेमिका भागने लगी महिला ने उसे पकड़ कर सड़क पर पठका और लाग घूसों से पिट्रा शुरू कर दिया यह देख मौके पर लोगों की भीर लग गई इतने में पुलिस आ गई और सब को पुलिस स्टेशन ले आई पुलिस ने सौरव वा उसकी प्रेमिका के विर्द अदम चेक काट कर रवाना कर दिया मौगावली में नैशनल हाइवे पर ढूदे गाओं के पास खून से सने की युवा का वीडियो सामने आया है इस युवा की डायल सो से अस्पताल ले जाते समय बौत हो गई फिलहाल पुलिस मामले को आत्मत्या बता रही है पुलिस ने मौके से ब्लेड बरामत की है बताय जा रहा है की युवा की युवाक मुंगावली रिश्टदारी में आया था प्रतेक्षी दर्शियों की माने तो युवाक में बिलेड से खुद पर कई वार किया और घायल हो गया जिसके बाद उसे अस्पताल ले जाने वक्त मौत हो गई पुलिस ने मामला दच कर चार्श शुरू कर दी मद्रप्रदेश के हर्दा जिले की सबसे बड़ी नदी कहलाने वाली माचक नदी पर आज़ादी के बाद से आज तक पुल का निर्मार नहीं हुआ है कई सरकारे आई और गई लेकिन पुल के निर्मार के लिए किसी ने पहल नहीं की पहल की तो बस जूटे वादों की इस नदी से रोजाना सेकडों रहागीरों के साथ-साथ दरजनों से अधिक इसकूली बच्चे भी आना जाना करते हैं जुगार की नाव से माचक नदी पार कर बच्चे रोज मर्धा पढ़ने जाते हैं रागीर तो जैसे तैसे नदी पार कर लेते हैं पर बच्चे जुगार के नाव से नदी पार करने को मजबूर हैं इतना ही नहीं यह नदी दो विधान सभाओं को जोडती है नदी के एक तरफ हर्दा विधान सभा लगती है तो दूसरी और टिमर्नी विधान सभा और शायद यही इस नदी का कसूर है कि यह दो विधान सभा के बीच में है बड़ी मुश्किल से मतलब आरी समस्कूल बांधी करते हैं मतलब आते हैं नदी दो विधान सभाव को जोड़ती है हर्दा वो विधान सभा और विधान सभा को और बन ग्राम जो है सीधे जिला मिख्याले से जुड़ जाए अगर यह इस नदी पे पुल बन जाये तो अब 20 क किलोमेटर गूंद के आना पड़ता है यह बहुत दिनों से मांग की जा रही है लेकिन किसी भी जन्पतिनी दिने इस और ध्यान ने दिया ना सरकारों ने ध्यान दिया सरकारे भी बदला गई है लेकिन सरकारों ने भी तक ध्यान ने दिया है अगर यह नदी पे पुल बना जाता है तो बन ग्राम के दूर दराज के जो ग्राम कम से कम पचास गाउं जो ऐसे हैं जो हर्दा जिला मुख्याले से सीधे जुड़ सकते हैं शाशन द्वारा बच्चों को नदी पार करवाने के लिए नाव महिया कराए गई परन्तु नाव भी 15 दिन से ज्यादा नहीं चली और छतिग्रस्थ हो गए जुगाल की नाव किसी भी दिन बच्चों की जान के लिए मुसीबत का सबब बन सकती हैं इसके अलावा ग्रामीड भी इसी जुगाल की नाव से वाहन सहित गाँ पहुचते हैं प्रशाशन के अंदेखी के चलते यहां कभी भी बड़ी दुरघटना घटित हो सकती हैं अब इसमें पूटे पानी भरारा तो नाव में तो बरकर दो कि नाव भी पिछली वार एक गड़ना भी होगी मोटर साइकल गिर जानी में से बाड़ में एकानले में मैं भीमराज भूर बेपारी यह का मुल्ली वासी हो और माचक की पुल की मांग लंबयार से चल रही है दोनों विधानसवाओं के बीच में होने के चलते हैं अभी कुछ को नहीं इसमें और इसकुली वच्चे आते हैं और जो आदिवासी बन ग्राम लगें वही सारे लोग को रोजगार के लिए यहीं पराते हैं कई वार उनको 20 किलोमेटर दूर से जाना पड़ता है जिससे सारे काम और मजदूरी करने में सभी लोगों को दिक्कत होती है और बेपारियों को भी विशेश समस्या का सामना करना पड़ता है रविवार दोपहर मंत्री जीदू पटवारी मढ़ाई से भोपाल जा रहे थे तब ही उन्होंने देखा कि एक बाइक सवार घायल हालत में रोज किनारे बैठा हुआ है और एक महिला का शब पड़ा हुआ है मंत्री पटवारी ने तुरंट अपने कार को रुखवाया और इस्थाने पुलिस को सूचना दी माखन नगर पुलिस जब तक मौके पर पहुंच दी तब तक मंत्री ने एक अन्य वाहन को रुखवाया और सबसे पहले महिला का शब घायल को अस्पताल पहुचाया हाथसे के बाद काफी देर तक महिला का शव रोज पर ही पड़ा रहा वहां से लोग गुजरे भी लेकर पुलिस को सूचना रही दी एसी दोरान जब खेलवा उच्छ शिक्षा मंत्री जीदू पटवारी वहां से निकले तो उन्होंने तुरंत अपने वहां को रुखवा कर स्टाफ से मदद करने के लिए कहा और खुद पुलिस को सूचना दी उनके साथ मौजूद पाइलिट वहां के इस कर्मियों ने रवस्था सभाली करी बादे घंटे के बाद बावई पुलिस का स्टाफ मौके पर पहुचा लेकर ने तब मंत्री जीदू पटवारी ने घायल को अस्पताल भिजवा दिया था पुलिस ने ट्रक चालख के खिलाफ केस तरच कर लिया है बुद्वाडा निवासी अनिल मीना दोपहर अपनी पत्नी चंदाबाई के साथ मुटरसाइकल से बावई की ओर जा रहे थे इसी दोरान राधे किश्ण वेर हाउस के पास एक तेज गती से आ रहे ट्रक ने लापरवाही पूर्वक उन्हें पीछे से टक्कर वार दी जिससे महिला चांदबाई मीना की मौके पर ही मौथ हो गई और उसके पती खायल हो गए आप देख रहे हैं दखल नियूट संगीत की स्वद लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूट मीती तक दखन न्यूद आप क्या है? आप देख रहे हैं दखन न्यूद